जय हिंद दोस्तों, AN Defence के आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि एक AirForce ऑफिसर को क्या फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। अगर आप इंडियन AirForce ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके पेमेंट के अलावा आपको और क्या कुछ फैसिलिटीज़ इंडियन AirForce द्वारा दिया जाएगा। तो सबसे पहला फैसिलिटी जो इंडियन AirForce के ऑफिसर्स को दिया जाता है वो है मेडिकल फैसिलिटी। ड्यूटी करते हुए और ड्यूटी से रिटायरमेंट के बाद भी कैशलेस ट्रीटमेंट की सुविधा हर एक सोल्जर्स और ऑफिसर्स को दिया जाता है और साथ में उनके फैमिलीज की भी मेडिकल ट्रीटमेंट फ्री होता है। फैमिली मेंबर्स के अंडर में आता है पेरेंट्स, वाइफ, अनमैरिड डॉटर और अठारह साल से कम उम्र के बेटे। दूसरा फैसिलिटी है pension facility. Indian air force के हर एक ऑफिसर को लाइफ टाइम पेंशन दिया जाता है। तीसरा फैसिलिटी सी एस डी यानी कि कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट। AirForce के हर एक ऑफिसर और सोल्जर को मार्केट से लोअर प्राइस पे हर तरीके का सामान लेने के लिए कैंटीन की फैसिलिटी दी जाती है। कैंटीन में इलेक्ट्रॉनिक सामान, कॉस्मेटिक सामान जैसे सब कुछ मिलता है। चौथा फैसिलिटी है स्कूलिंग फैसिलिटी। सोल्जर के बच्चों के लिए AirForce स्कूल की स्कूलिंग फैसिलिटी बिल्कुल फ्री होती है जो AirForce कैंपस के अंदर ही होता है। पांचवा facility rail concession. Airforce के हर एक ऑफिसर्स और सोल्जर्स को फ्री या फिर कंसेशन मिलता है इंडियन रेलवे की ओर से। छठा फैसिलिटी है राशन की फैसिलिटी। इंडियन AirForce के हर एक सोल्जर और ऑफिसर को कार्यरत अवस्था में टाइम टू टाइम राशन भी दिया जाता है। सातवां फैसिलिटी है लीव की फैसिलिटी। हर एक AirForce ऑफिसर्स को तीन महीने की फुल पेड लीव दी जाती है सालाना। आठवां फैसिलिटी है free quarter facility. Indian air force personnels को AirForce प्रोटेक्टेड एरियाज में क्वार्टर दिया जाता है। नाइन्थ फैसिलिटी है इंश्योरेंस की फैसिलिटी। हर एक AirForce पर्सनल्स को airforce group insurance scheme के अंडर में इंश्योरेंस करवाया जाता है, जहां पर पायलट्स के लिए साठ लाख रुपए का इंश्योरेंस और ग्राउंड लेवल ड्यूटी करने वालों के लिए पचास लाख का इंश्योरेंस सैंक्शन किया जाता है। टेंथ फैसिलिटी है एजुकेशन की फैसिलिटी। अगर आप ड्यूटी करते हुए या फिर जॉब करते हुए पढ़ाई करना चाहते हैं तो इंडियन AirForce से बेहतर जगह आपके लिए हो नहीं सकता, क्योंकि ड्यूटी करते हुए आप अपने एजुकेशन को कंटिन्यू कर सकते हैं, न्यू कोर्सेज स्टार्ट भी कर सकते हैं। Education courses air force sponsor भी करता है। जैसे टेक्निकल ब्रांच ऑफिसर्स के लिए एमटेक की कोर्स AirForce द्वारा स्पॉन्सर किया जाता है और AirForce से आप आई I T जैसे बड़े यूनिवर्सिटीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। इंडियन AirForce के द्वारा एजुकेशन के लिए स्टडी लीव भी दिया जाता है जो कि चौबीस महीने या फिर अट्ठाईस महीने का होता है। तो अगर आप इंडियन AirForce ज्वाइन करते हैं तो आपको ये सारे फैसिलिटीज मिलेंगे, लेकिन आपको ये जरूर ध्यान रखना चाहिए कि इंडियन सोल्जर को दी गई हर एक फैसिलिटीज, पेमेंट अलाउंसेस उनके सेक्रीफाइसेस के सामने बहुत छोटा है। वो अपने ड्यूटी काल में इस देश के लिए, हमारे लिए सर्वोच्च बलिदान देते हैं। सर्वोच्च बलिदान के सामने ये फैसिलिटीज, पेमेंट अलाउंसेस बहुत बहुत छोटा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, AN Defence YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये एक इंडियन Defence का ग्रोइंग यूट्यूब चैनल है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।